स्टूडेंट्स, class 5th, व्याकरण चैप्टर सेकंड, लिंग। लिंग किसे कहते हैं? शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष या स्त्री जाति होने का पता चले उसे लिंग कहते हैं। अर्थात जिस शब्द से हमें पता चलता है कि ये पुरुष जाति का है कि स्त्री जाति का है, उसी से हमें पता लगाएंगे कि वह पुल्लिंग है कि वह स्त्रीलिंग है। जैसे मोर नाचता है, मोर सबसे पता चलता है कि पुरुष जाति का बोध करा रहे हैं तो ये पुल्लिंग। मोरनी देखती है, मोरनी सबसे पता चलता है कि स्त्री जाति का बोध करा रही है तो ये स्त्रीलिंग है। इस प्रकार लिंग के दो भेद होते हैं, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग। स्त्रीलिंग किसे कहते हैं? जो शब्द स्त्री जाति का बोध कराते हैं वे स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे औरत, मालिन, बेटी, अध्यापिका। और जो शब्द पुरुष जाति का बोध कराते हैं वे पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे आदमी, माली, बेटा, अध्यापक। आया समझ में? जिससे हमें पता चलता है कि पुरुष जाति का है जिस सबसे, तो वो हो गया पुल्लिंग, और जिस सबसे पता चलता है कि स्त्री जाति का है तो वो हो गया स्त्रीलिंग। इसके कुछ और भी नियम हैं, जैसे बच्चा, लड़का, कुत्ता, ये पुल्लिंग शब्दों के स्त्रीलिंग हो सकते हैं, जैसे बच्चा का बच्ची, लड़का का लड़की, कुत्ता का कुतिया। लेकिन कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनका स्त्रीलिंग नहीं होता है, जैसे पलंग, खिलौने, फूलदान, ये ऐसे पुल्लिंग शब्द हैं जिनका स्त्रीलिंग नहीं हो सकता है। और कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो स्त्रीलिंग में ही होते हैं लेकिन उनका पुल्लिंग नहीं हो सकता, जैसे मेज, कुर्सी, स्त्री, ये स्त्रीलिंग में आते हैं, इनका पुल्लिंग नहीं होता है। और अभी क्या है कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं कि जिनमें हमें डाउट होता है कि ये स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग, तो उनका क्या करेंगे हम वाक्यों में प्रयोग करके पता लगाएंगे। जैसे पंखा, पंखा स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, तो इसका क्या करेंगे हम वाक्य में प्रयोग करेंगे। पंखा चलता है कि पंखा चलती है, कौन सा शुद्ध है? पंखा चलता है। तब हमें पता चलेगा कि पंखा क्या है, पुल्लिंग शब्द है। कुछ संज्ञा शब्द स्त्री पुरुष के लिए समान रूप से प्रयुक्त होते हैं। ये ध्यान रखना कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो स्त्री पुरुष में समान रूप से होते हैं और इनका हम वाक्य में प्रयोग करेंगे और उस क्रिया शब्दों से पता चला चल सकता है कि ये कौन सा लिंग है। जैसे गृह मंत्री जी पधार रहे हैं, पुल्लिंग। दुर्घटना स्थल पर तुरंत डॉक्टर पहुंच गए, तो ये क्या हो गया, पुल्लिंग। लेकिन हमने यहाँ बोला गृह मंत्री जी पधार रही है, तो स्त्रीलिंग। दुर्घटना स्थल पर तुरंत डॉक्टर पहुंच गई, तो ये स्त्रीलिंग हो गए। इसी प्रकार के कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो सदैव स्त्रीलिंग के अंतर्गत आते हैं और कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो सदैव पुल्लिंग के अंतर्गत आते हैं। इनके नाम से पहले हम नर या मादा लगा के इसको पुल्लिंग या स्त्रीलिंग बना सकते हैं। जैसे सदा स्त्रीलिंग में शब्द आते हैं, मछली, कोयल, मक्खी, ये हमेशा हमें स्त्रीलिंग में ही प्रयोग करेंगे। अगर हमें इसको पुल्लिंग में डालना है तो हम क्या करेंगे, मछली को नर मछली कर देंगे, कोयल को नर कोयल करेंगे, मक्खी को नर मक्खी कर देंगे। आया समझ में आपको इस प्रकार?
जैसे ये देखिए यहाँ पे। और दूसरा है, कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो हमेशा पुल्लिंग में होते हैं, उनका स्त्रीलिंग में परिवर्तन कैसे करेंगे? जैसे खरगोश, मगरमच्छ, कछुआ, ये सदैव पुल्लिंग में ही आएंगे, लेकिन स्त्रीलिंग बनाना होगा तो हम इनके आगे, खरगोश के आगे मादा खरगोश, मगरमच्छ के आगे मादा मगरमच्छ, कछुए के आगे मादा कछुआ कर देंगे। और कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो सदैव पुल्लिंग के अंतर्गत ही आते हैं, जैसे दिनों के नाम सोमवार, मंगलवार, बुधवार आदि। पहाड़ों के नाम हिमालय, अरावली, विंध्याचल। देश के नाम भारत, चीन, जापान। ग्रहों के नाम मंगल, बुध, शुक्र, ये सब क्या आते हैं? पुल्लिंग के अंतर्गत आते हैं। लेकिन पृथ्वी अपवाद है, पृथ्वी स्त्रीलिंग के अंतर्गत आती है। और कुछ शब्द सदा स्त्रीलिंग में ही प्रयोग होते हैं, जैसे नदियों के नाम गंगा, कावेरी, यमुना। बोलियों के नाम अवधी, बुंदेली, बघेली। भाषाओं के नाम हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू। और इसके साथ में लिपियाँ, तिथियाँ और भावों के नाम भी, जैसे लिपियाँ देवनागरी लिपि, गुरुमुखी लिपि, ये भी स्त्रीलिंग के अंतर्गत आते हैं। तिथि में जैसे सप्तमी, अष्टमी जैसी तिथियाँ होती हैं ना, वो भी स्त्रीलिंग के अंतर्गत आती है। और कुछ लिंग परिवर्तन के नियम होते हैं, जैसे क्या बार होता है कि कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिसके पीछे हम ई, इका, इया, आ, नी, इन, आनी आदि जोड़ के हम पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग कर सकते हैं। जैसे लड़का का लड़की, सिंह सिंहनी, लेखक लेखिका, ग्वाला ग्वालिनी, बुड्ढा बुढ़िया, छात्र छात्रा, इस प्रकार बनाया हमने। और इस प्रकार ये देखिए यहाँ पे शेर का शेरनी, बालक बालिका, धोबी धोबिन, चूहा चूहिया, देवर देवरानी, ठाकुर ठाकुराइन, इन सब के पीछे देखिए ई, नी, ईया, आ लगा है। और कुछ ऐसे शब्द और भी हैं, जैसे देखिए पुत्र का पुत्री, पुजारी पुजारिन, अध्यापक अध्यापिका, सेठ सेठानी, हलवाई हलवाइन, प्रधानाचार्य प्रधानाचार्य। इस प्रकार हमने पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाया इन शब्दों को। और कुछ संज्ञा शब्द ऐसे होते हैं, यानी कुछ शब्द ऐसे होते हैं कि अगर उनका लिंग का परिवर्तन करेंगे तो बिल्कुल विभिन्न भिन्न आकार का दूसरे आकार के रूप में परिवर्तन हो जाएंगे। किस प्रकार से? जैसे सम्राट का सम्राज्ञी, भाई का बहन, कवि का कवयित्री, वर का वधु, राजा का रानी, विद्वान का विधिसुई। इस प्रकार से वे अपने भिन्न रूप में आ जाएंगे। तो इस प्रकार से बच्चों आज हमने लिंग किसे कहते हैं, उनके कितने भेद होते हैं और इनकी पहचान किस प्रकार की जाती है, इनके नियमों की जानकारी ली।